हेलो दियर स्टूरेंस वेलकम बैक तो माई यूटीब चैनल सो लेट्स डिस्कुस नेक्स सेंपल पेपर ओफ 12th क्लास जड़ा की रजी साथा फिजिक्स पेपर है प्रीबोट दा थोड़ा कोशन पेपर जड़ा इस तरीके दा आ सकता है या फेप 2022 दा बच्ची पेपर है और थोड़ा डेड़ कंटे दा पेपर होएगा जड़ा की 35 मार्क्स दा होएगा सबतो पहला आपा हलका फुल का स्ट्रक्चर देख लेने राजे 17 कोशन आणगे जड़े की हर एक कोशन जड़ाया कंपल्सरी कोशन होएगा जेदे विच 1 to 5 मार्क्स जड़े 1 to 5 नंबर कोशन है 11 मार्क्स दे कोशन होँगे और सारे दे सारे कोशन जड़े या कंपल्सरी होँगे नेग्स्ट है 16, 6 तो लेके 13 तक जेदे विच बचे 2 मार्क्स दे कोशन होँगे और एदे अंदर जड़ाया 1 कोशन दा आएगा जड़े दे विच इंटर्नल 24 होएगी 14, 15 and 16 मतला कि 33 marks दे बचे 3 questions होणगे जिना विच दो questions एदा दे होणगे जिना दे विच internal choice होईगी last 17th question जड़ा बचे 5 marks दा question होईगा एद विच internal choice वा नो पुछी जाएगी एक ray optics दे विचो और एक wave optics दे विचो unit 6 wave optics दो अलग लग बचे जड़िया playlists थो नो मिल जाणगिया एदा मतला ray optics दे अलग topics दे अलग दे अलग गा जड़ा बचे 5 marks दा question आएगा एक ray optics दे विचो आएगा और एक wave optics दे विचो आएगा बचे अपना question पर पर दा जड़ा structure है तो उसी देख सकते हैं इस तरीके दे जड़े थोड़े questions आएगे almost बचे important topics ही या जो पुच्छे गए है बट 2 marks दे विच कुछी के questions इदा दे है जो पंजाब बोड दे लई new questions है इदा दे questions बहुत कट पुच्छे गए है past time दे विच या 10 year दे विच जो जिदा जिदा बचे पेपर explain कर दी जावाँगी तो और उन आल दी नाल दास दी जावाँगी केड़े topic important है और केड़े topic important नहीं है तो लेट्स स्टार्ट तो बचे first question है नाओ why is sky blue in color जिड़ा sky या ओ blue क्यों color दा हुंदा है तो बचे plus two दे विच तुसी relay scattering पढ़ेया हुएगा तो अगर तुसी सिरफ first line ही लिख क्या हूँगी तो sky is blue due to the phenomenon of relay scattering ताम ही थो और one marks पूरा मिल जेगा बट हो सक्दा कुछ एक टीचे थो और विदा half marks ही देन तो जरूर explain कर के आजाओ blue light of shorter wavelength is scatter more strongly than the red light of a longer wavelength सानों बथा बचे red light दी जो wavelength हों दिया वो जादा हों दिया और जो blue light दी wavelength हों कट हों दिया जेदी wavelength कट होएगी ता मतलों वो हो जादा scatter करेगा उन्हें खिलरना जादा है जड़ी red light हा येदी wavelength lambda जादा होन करके इन्हें काट scatter होना ता दूर तक travel करेगी red light ठीक है इस करके साथी laser light होगी या फिर बचे danger signal हो गया उसारे red color दी दिखाई दिन दिया red color नूही prefer किता जान दाया तांकी जड़ी या दूर तो ही जड़ाया वेव नू पहचाने जा सके या दिख्या जा सके जड़ा blue color अधी wavelength काट होन दिया जी wavelength काट था वो ज्यादा scatter हो जड़ा खेलर जेगा जड़ा खेलर गया तो जड़ी ओ चीज़ा blue color दी दिखाई देगी सो जड़ा sky या बच्छी होते relay scattering होन दिया सो relay scattering देखर के की होन दाया blue color दा जड़ा sun आस्माना ओ दिखाई दिन दाया next हा define polarization of light हुन polarization of light की या the phenomena why which the vibration of a light are restricted in a particular plane is called polarization of light particular plane देंदर जदो कोई light बच्छी vibrate कर दिया या restrict हो जान दिया ओस phenomena नू polarization of light कहन दिया next is what are isotope so बच्छी this is the most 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 important question isotope, isobar, isotone बच्छी तिन दे तिन जड़े definitions हा और या examples हा ओ ज़रूर लर्न कर ला ना most important topic हा mostly देख्या जन्दा ही या पिछले तिन चार साल तो बच्छी question mostly paper देख्या जन्दा है next हा what do you mean by photo electric effect so बच्छी इस chapter चो या ता one marks सा question आएगा यो two marks सा question आएगा so three marks सा question जिदा की photo electric experiment हो गया photo electric effect हो गया इत्री marks से questions नहीं आ सकते so one and two marks दे questions आणगे means definitions जड़िया तुसी अच्छे तरीके न लर्न करके जाओ next question बच्छी 9th unit दे विच पुछया गया what do you mean by doping हुन जिदा बच्छी थे doping पुछया गया है doping दी जगा थे जिदा की semiconductor वारे पुछया जा सकता है intrinsic semiconductor किया extrinsing semiconductors किया so जड़े छोटे-छोटे question ना 9th unit दे विच वो ज़रूर पड़के जाना p-type किया n-type किया doping किया then fermi level किया fermi level energy किया so बच्छी एददा जड़ा एक question जड़ा exam दे अंदर पुछया जा सकता हुन doping किया doping is the process of adding suitable impurity atoms to the pure semiconductor जो तो pure semiconductor दे अंदर कुछ जड़ी आ impurities add कर देतिया जान्दियों नो doping केंतिया next if the wavelength of an electromagnetic radiation is double what will happen to the energy of photon so energy of photon नो की होएगा so केड़ा relation आ जड़े ना बच्छी आसी explain कर सकते है so सटेको राजे energy of photon पताया e is equals to h mu हुनदा है then mu दी जगते सी की लिख सकते है mu दी जगते लिख दे है c over lambda एदा मतला e is inversely proportional to lambda आजेगा अगर असी क्या रहे है lambda increase होएगा ता energy decrease होएगी अगर energy lambda decrease हो रहे है ता energy increase होएगी अगर असी क्या क्या कर देता है इदा ratio निकार रहे हैं उन्हाने क्या ratio if the wavelength of electromagnetic radiation is double अगर electromagnetic radiation असी double कर दिये ठीक है इन्हाने क्या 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 देता e is inversely proportional to 1 over lambda e dash is inversely proportional to 1 over 2 lambda हुन जदो यदि ratio निकाल लांगे e dash over e के दे इखोला आजेगा बच्छे e dash दी value के निसी 1 over 2 lambda e दी value 1 over lambda मतला lambda उपपर चल जेगा lambda ना lambda cancel so 1 over 2 आजेगा so e dash दा अंसे किनना आएगा e उपपर चल आगया था e over 2 इदा मतला answer is thus the energy of photon becomes half then the wavelength of radiation is double ता double हो जेगी similarly बच्छे momentum है momentum दा formula की हुन दा है P is equal to h mu divided by c so mu over c मतला c over mu दा मतला हुन दा lambda so दी जगत दे c lambda पुट कार देता उथो relation निकाल लिया तो उन्हों solve कार लिया so बच्छे इन्हों note down कार लेना चाहिए screenshot लेके जड़ाया तुसी यदी pdf भी बना सकतिया next बच्छे कोशन है calculate the ratio of exerating potential required to exerate a proton and an alpha particle to have a same D-Brogly wavelength associated with them अगर एक proton लेननिया और एक alpha particle लेननिया तक अंदे उथी ratio निकाल लिया exeration दी सबता पहला असी की लिता ev is equal to half mv square हुन राजे असी की किता इस term नो m2 multiply कार देता और m2 divide कार देता जदो half mv square m ना multiply और m ना divide करांगे m into m की होजेगा m square v square as such नीचे की आगया 2m हुन mv के दे इककोल हुन mv is equal to p क्योंके ते square लग गया हुया था असी p square लिख देता ते थे बाणगया p square हुन जड़ाया 2m मा इन्हों दूसरी तरफ लाजो इस तरफ लाजो सो p square के दे इककोला जेगा 2mqv आ अंडरू square हटा था ते दूसरी तरफ की बाणजेगा अंडरू 2mqv सो आ आगया थोड़ी p दी value d prog ली वेव दे विचे दी value पुट करो तो थोड़ी इस तरीके दा कुछ जड़ाया अंसर आजेगा सो असी alpha particle और protons दे ली ले आरे सी तो बचे इस तरीके दा जड़ा असी लिखे दिता हूं तिया आर ना देखो जोदो असी ratio निकाली आवली term divided by आवली term h ना h cancel 2 दे नाल 2 cancel ठीक है जी बचे हूं एथी आ गया mp mp दी जगा ते की लिखिया m alpha particle जड़ा proton और alpha particle नालो चार गुणा बचे mass जड़ा हूंदा ते charge चार्ज जड़ा या alpha particle नालो जड़ा वो 2 times जड़ा हूंदा 2Q हूंदा क्योंकि थे electron लिख ले लिख ले लिख ले लिख ले था आचीज बचे अपनी copy दे उपर note-down कार लो कि electron और proton दे नालो जड़ा alpha particle नालो जड़ा mass 4 times जड़ा हूंदा और charge 2 times जड़ा हूंदा यह standard value हूंदा तो असी standard थे accordingly ही value पुट किती है just values पुट किती है और असा ड़ा answer आजेगा next आजाओ write Einstein's photoelectric equation बचे Einstein's photoelectric equation सब तो पहलां सी लिखांगे which is kinetic energy is equals to half mv square is equals to h mu minus h mu not so असी उन्हाने next के आया कि जड़ा एदिया एन्हों explain करना write करो और जड़ा graph plot करो draw a plot showing the variation of a stopping potential versus frequency so रजे आप पूरिये जड़ी तुसी आहा laws लिखने है laws लिखन तो बाद जड़ा तुसी आफ रोक्वेंसी वाला table draw कर देना so रजे जड़े laws और graph आप मैं औरड़ी previous video दे वेचे ड़ा explain कर चुक है that is why मैं एथे explain नहीं कर रही so तुसी प्लेलिस्ट बचे description देंदा दे रहांगी 7th unit ता question आप है unit number 7 plus 2 class दे वीचे चेक कर लेना था नोए है graphs और जड़ी आँ laws आप हो मिल जानेगे next आजो show by drawing ray diagram how to total internal glass prism can be used to deviate a ray of light through 90 degree and 180 degree inside it बचे जो आँ question है यह CBSE दा question है so अगर तुसी कदे कुछ भी नहीं पड़ेया और तुसी physics नो first time हाथ लगा रहे हैं तो आँ question जड़ा तुसी skip कर साकती है क्योंकि एक question CBSE दा question है sample paper at present में भी खड़े प्यार बनाए गई है यह कुशी भी कहलो तब चे यह CBSE दा question जड़ा होना ने पाया है पंजाब बोर्दे विच एदा दा question कदे नहीं आए so एदा answer देखलो रजे किस तरीके नबना वांगे जदो 90 degree है आ थाड़ा प्रिजम है मतलब ray of light सिद्धी आई टकराई और चलेगी so एथे angle जो बनेया that is 90 degree easy है बहुत easy है but एक वरी देखलो but है CBSE दा question अगर 90 degree दा होएगा it means कि इस तरीके नब प्रिजम दी light आई एथे टकराई टोटल internal reflection एथे ही हो गया so जिदना ही एथे ही reflection होएगा sorry मैं प्रिजम उल्टाबना आता इस तरीके नब प्रिजम रख्या जानदा एथा मतलब 90 दे विच बच्चे की होएगा जेड़ा की perpendicular होएगा उत्थो ray of light आएगी और जड़ी high potenuse और टकराएगी और वापस चलेगी एग हो जानदा 90 degree दा case जो तो 180 degree दा case होएगा उस case दे विच की होंदा है जेड़ी थोटी ray of light आणदी है वो आणदी है बेस्तों बेस्तों आई टकराई टोटल internal reflection होगया और सिद्धा चला गया आवी 90 और आवी 90 90 प्लस 90 किना होगया 180 degree ठेक है जी जो आँ होगया 180 degree दा case और आँ होगया थोटा 90 degree दा case next आजो a concave lens of focal length 30 cm has the same radius of curvature of both sides and have a refractive index mu अच्छे focal length थो अनु गिवन है f equals to 30 cm and radius of curvature जड़ा या थो on the both sides have refractive index मतलब बच्छे mu गिवन है 1.6 थो अनु गिवन है find the radius of curvature of the lens मतलब तुसी r जड़ा या find out करना सो बच्छे थे formula की लगाऊंगे 1 over f equals to mu minus 1 1 over r1 minus 1 over r2 क्योंकि इत्थे की होना ने क्या concave lens of focal length have same radius of curvature for the both sides सो बोथ साइड र1 थी जगा थे बच्छे r थे r2 थी जगा थे minus r लेके जड़ा तुसी सारा solve कर लेना उत्थो आरदा जड़ा तुसी answer solve कर लेना सो एक वरी बच्छे solve करके देख लेना नहीं solve होएगा था comment section देविच देदेना जड़ा थो अनू एदा answer में provide कर दियांगी next give the debrogly explanation of Bohr's second postulator of quantization सो रजे ए जो question यह लास्ट यहर तो ही थोड़ इस ले बज़े विच add होया otherwise पहला एक question ते जादा focus नहीं किता जान्दा सी so जड़े weak student आया first time physics नो पढ़ रहे है so आवाला जड़ा question आ उसके प कर सक रहे है otherwise बचे answer तुसी देख रहे है जड़ा answer स्क्रेंशोट ले सकते हैं यह सिंपल पढ़ सकते हैं बहुत easy है otherwise तुसी बचे plus one class विच भी जड़ा है पढ़के आ चुकिया next हा right हुन रचे एक चीज आते हा नुख क्योंकि two two marks दे question हा हुन रचे नहीं किया give the deep broadly explanation of a bohars second postulate of quantization so देखलो postulate से दे एदवाई 7 हा हुन बचे एदवाई दा question अगर two marks दा आ जान दा ता तुसी चार points भी लिख क्या हूंगे ता थोड़ा चाल जेगा next आ जो right formation of Rydberg constant so सब तो बहला constant बचे थोड़ा है कि formula लिखना formula कि इंदा 1 over lambda is equals to r 1 over nf square minus n i square 1 over lambda is equals to r square 1 over n final minus initial the square ठीक है एद टर्म हुन दिया so सब तो बहला सुसी formula लिख दिता so एदा 1 marks आजेगा clear the meaning of the various term in it so various term मतलब एदी विच बहुत सार गां terms हुन दिया लाइमन सीरीज, बालमर सीरीज, पॉस्चन सीरीज, पीफंड सीरीज, कोई भी सीरीज हो सा दिया find out its value so आप उदी value find out करनी है so लाइमन सीरीज बच्चे अगर ले लेनने है ता लाइमन सीरीज लेली इदी विच बालमर सीरीज लेली फर्स दे विच की किता, बालमर लेली, उदे विच की किता, टू स्केर, माइनस, अनिशल की लेली इदी स्केर जित उसी लाइमन सीरीज लेनने है यदा मतला, सेकंड तो स्टार्ट करूंगे ता वन दा, फाइनल की अथा दी फर्स और अनिशल कोई भी हो सा दिया, दो हो सा दिया, तिन हो सा दिया, चार हो सा दिया वैल्यू पुट कीती, उन्हों सॉल्व कीता, जस थोड़ा अनसर आगया अगर अज इन वड़नी भी सॉल्व करना, सिरफ लाइमन सीरीज वारे, सिरफ इनक भी सॉल्व करके आने, तो आपी थो नूपूरे माकसा आजानगे क्योंकि ना नहीं किसे भी एक सीरीज वारे, clear the meaning of the various terms in it सो बहुत सार यहां terms हुन दिया, कैंदे किसे भी इकदी value find out कर दो, सो असी किसे इकदी value find out कर सा कदिया जह difference लिखना था बच्चे difference करके, नहीं था आर जेदा प्रोपर इदा solve कीता है था इस तरीके नाड़ भी solve कर सा कदिया हुन आजो next question थे, how many electron, proton, neutrons are there in a nuclei of atomic number 11 थे mass number 24 है सो एक easy question आई थिंग बच्चे एता तुसी सब कारी लोंगे next आजो, carbon, silicon, germinium has the same lattice structure, देखन वीचे कन थे structure इना था सीम हुनता है चार-चार जड़े या, atoms तो यो बढ़के, electrons तो बढ़के मिल, बढ़या हुनता why carbon exists as an insulator, फिर भी आसी carbon नो insulator कहने है जदकि silicon and germinium नो entrancing semiconductors कहने है कहने दख्यों कहने है, कहने सा नो पता, silicon, germinium थे carbon दे विच फोर valence atom हुन दिया देर फोर valence electrons are present in the second, third, fourth orbit of the respective atoms so carbon दे विच बचे, second atom चार electrons, silicon दे, third दे विच चे, germinium दे, fourth दे विच the energy gap of a germinium is 0.72, silicon दे विच न, carbon दे विच न due to which the number of free electrons for the conduction will be signify in a germinium and silicon but will be negligible small for carbon, carbon दे लई की होएगा, कट होएगा, जदकि silicon और germinium दे विचो easily जड़ा electron बार चला जाएगा, that is why carbon नो उसी insulator कहा दिने ते silicon ते germinium नो intrinsic semiconductor, क्योंकि उज़ी कंड़क्ट कर जन दिया जड़ा carbon आ रहा चे ए बॉंड बना लेंदा, ए कोवलेंड बना लेंदा, में भी तुसी chemistry बहुत अची तरीके ना पढ़ रहे होंगे तुसी देख्ञाओना, सब्तों जड़ा जड़ा, कोवलेंड बना, ट्रपल बना, डबल बना, वो carbon बना ना, क्योंकि उपने electron चट दा नहीं है, वो bond बना लेंदा, जिन्नों कोवलेंड बना लेंदा, जिन्नों कोवलेंड बना लेंदा, शिलिकोन और जिर्मीनियम फिल्वेवर रेक्टिफायर, बना, डियागर। तो मिलेगी which is RL ठीक है उपर को ना D1, D2, load resistance RL, primary और a scant recoil, so इनिक डाइग्रामा अराची ए तुसी बना किया निया इदा थो आनू 1 max मिल जेगा, क्योंकि नोने डाइग्राम ट्रो करन दे बली बुलिया explain the working of a full wave so proper बचे दी working थो आनू given explain करके लास्टे विचड़ा graph आहो plot करना है so बचे एती विचड़ा में proper explain किता होया या article बचे unit number 9 दे टापिक है अगर तुसी इदी proper explanation देखना चालने है ता बचे playlist दे description दे अन्दा थो और उस हार या playlist मिल जानगा unit number 6, 7, 8, 9 so ये बचे unit number 9 दा टापिक है अगर तुसी वीडियो देखना चालने है ता देख साकती है next हा define linear magnification of a mirror write its formula in the form of U and V what is the value of linear magnification for the plane mirror बचे इनना जादा simple question 3 marks दा कदे भी Punjab बोड़े विचे नहीं पिच्छा जानदा कि 1, 1, 1 marks दा question है but एनना जादा simple question कदे भी जड़ा Punjab बोड़े विचे नहीं पुच्छा जानदा always जड़ा या theory नू या एक length नू prefer किता जानदा है कि एक long article पुच्छा जावे so ये बहुत short answer है ये बचे 1 या 2 marks दे पुच्छा जा सकता otherwise 3 marks दे विचे पुच्छा बोड़े विचे बहुत रिरर चानदा कि पुच्छा जावे हुनो नहीं क्या linear magnification of mirror की या it is the ratio of a height of image to the height of object what is the formula of in terms of u and v 1 over f equals to 1 over u plus 1 over v and what is the value of linear magnification for the plane mirror that is 1 so बस इनना का answer रा राजे एक एक पॉइंट्स दे विचे एक एक लाइन दे विचे ता answer सी next आजो 5 cm needle is placed 10 cm away from a concave mirror of focal and 20 cm give the location of image location of image मितला बच्चे तुसी V पता करना magnification means तुसी M पता करना 2 चीजा पता करने हा सब तो पहला given की चीज हा 5 cm needle is placed मतला की object दी height given है object is equals to 5 cm placed u is equals to minus 10 cm convex बच्चे mirror focal length किनी होएगी 20 cm so सारे पहला बच्चे units check कर लाने cm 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 so सारे same है formula लगावांगे u v जड़ा o u f थो नुगिवन है v दी value तुसी निकाल लाने है v दी value आई 20 divided by 3 मतला की 6.66 6 या फिर लिक्सा करें v is equals to 6.67 cm otherwise एदा बच्चे carry ज़रूर दो 7 cm जड़ाया accurate answer है next magnification किस तरीके न निकाल ली है m is equals to minus v over u v given a u given a magnification बच्चे क्योंकि image दी क्या आया so एथे उन्हाने clear cut नहीं किता कि उन्हाने magnification simple m क्या आया या फिर जड़ा image दी magnification क्या so मैं दोना तरीके न बच्चे solve कीता हुया अगर आसी इन्हों नहीं solve कर दे m दी value नहीं पुट कर दे direct t d value पुट कर दे तो इत्थे ही answer आजेगा 2 divided by 3 अगर उन्हाने image दी क्या थे m दी value पुट कर दे i over o i over o o दी value बच्चे कि निया 5 so 5 दूसरी तरफ लेके जावागे तो 10 over 3 so आथा दी i दी जड़िया answer आजेगा clear हो गया अगर magnification कल लिया तो तूसी 2 over 3 तक भी answer छोड़के आ सकतिया next time write the 3 postulates of a bohus theory of hydrogen atom so बच्चे बच्चे बोhus theory थे hydrogen atom थे postulates है तूसी जड़ा 3 क्या है बच्चे मैं थे 4 लिखे हुए है तूसी कोई भी जड़े या 3 जड़े learn कर सकतिया ठीक है screenshot लेला न और अपनी notes से उपर इन्हों लिख लेना next time show that the nuclear density is independent of mass number of the nucleus can they इन्हों show करो कि mass number थे depend नहीं करदा so सब तो पहला असी की किता त्यान ना देख लो बच्चे असी येदा volume लिखे है volume के देख लोगे का 4 over 3 pi r cube density के देख लोगे mass over volume दे so असी की किता volume नूँ दूसरी तरफ लेगे rho के देख लोगे mass over volume volume नूँ दूसरी तरफ लेगे ता mass over rho आजेगा so यदी जगात लिखता mass over rho rho नू लेगे दूसरी तरफ ठीक है? rho नू लेगे इदर आगया 4 over 3 pi r cube r o नू दूसरी तरफ लेजो था m दा अन्सरी किनना आजेगा 4 over 3 pi r cube rho उदधर चला गया था ना लागया rho आगया उथा दी प्रोपटम हुन r0 के दीकोल r is equals to r0 a the power 1 over 3 so यद्थो बच्चे mass निकाल लिया देनो the values put करती है हुन last वाल बच्चे एक छोटा जी calculation मैन ने कीती उन्हाने क्या आया कि last वीचे दिया values put करके also find the value of density also find the value of density बच्चे रो दी value डड़िया calculation solve करो so last वीच बच्चे mass वी था नूँ पता r0 the value standard value of values put करके solve कर लेना उथा रो दा answer आजेगा so एक question वीचे पंजाब बोर दे वीच कदे नहीं आया so ए less important अगर तुसे यहनों skip करना चाने था skip कार सकते हैं next explain the difference between the conduction, conductor, insulator, semiconductor by making well-label diagram so रजे पहला था नूँ कल्ले कली the definition देडी पहेगी conductor देंदर की हुन दाया किस तरीके ना जड़ाया potential difference बांदाया किस तरीके ना conductivity हुन दिया so एक वर यह पाल ले ना conductor, insulator then semiconductor then उन्हाने energy band के आता बचे energy band जड़ाया तुसी proper draw कर ले ना so अगर तुसी दिनेश्टी बुक फालो कर रहे हैं तुसी दिनेश्टी बुक दे accordingly भी कर सकते हैं अगर तुसी modern दी बुक फालो कर रहे हैं the modern दी बुक दे accordingly भी एनू लिख सकते हैं wording बचे हर एक बुक दी थोड़ी थोड़ी चेंज हा so जिदा था नूँ easy लागता जिदा तुसी पहला पढ़या होया तुसी उस्तरी के ना लिख सकते हैं next राइट assumptions and drive the relation when a ray of light enters from rarer to denser medium in a convex spherical mirror so बचे तड़े सी आवले केस किते हैं total six cases हा six दे विच्चो सरफ दो केस जादा important हा convex spherical mirror दे ही important हा when object lies in a rarer medium या when object lies in a denser medium ठीक है जो रेल केस हा बचे रेल केस ही जादा important है virtual case इनना important नहीं हा so एदे उपर विच्चे था उनू proper video मिल जेगी ray optics दे विच्च बचे playlist दे विच्च जाके ray optics देख लाए ना विच्च था उनू ये proper पूरा article explain किता हुए next टेलिस्कोप दा बचे यसी question पुछया गया है at least distance of distinct vision बता D तक ही solve करना है सो रजे एदी भी video औरड़ी बनी हुई है अगर यह topic भी तुसी समझना चानने है step by step ता अज़े तुसी unit number 6 दे विच्च जाके जड़ा एनू देख साकते है clear हो गया जी सो बचे last जड़ा 6 questions सी 17th questions सी सो तुसी देख साकते बचे दोनों questions दो questions आया first question ray optics दे विच्चों आया second question Vray optics दे विच्चों ही आया एदा मतलब अगर तुसी ए सोच देआ कि इसी ray optics चाड़ा देन या wave optics कला पड़के चल जाने ता साड़ा सार जेगा तुसी waves नो चाड़के चल जूँगे ता बचे चल जेगा अगर तुसी interference of light diffraction चाड़ जाने या देन तुसी higens principle चाड़ जाने या ता ओथे चल लेगा बट ray optics जो कई वरियादा हुँदा कि six marks दे जो question आ और ray optics दे विच्चों ही बन किया जान्दा सो ray optics दे बचे कोई भी topic skip ना करके जाना सो try करो कि अपने जड़िया ray optics बहुत अच्छी तरीके ना prepare कर लो होर बचे था नू किसे तरीके दी कोई भी help चाहिए दिया तुसी comment section दे विचे दे सकते है यान था नू किसे भी question चु कोई problem होवे ता comment section दे विचे दे सकते है जानदे जानदे बचे विडियो नू like कर जो maximum share कर जो अगर चैनल थे first time आयो था चैनल नू subscribe करना ना पुलना thank you so much